जब हम अंग्रेजों को इंग्लिस बोलते हुए देखते हैं तो हमारे मन में एक सवाल आता है कि अंग्रेज इकनी अच्छी इंग्लिस कैसे बोल लेते हैं इसमें कोई कटिन काम नहीं है आज मैं भी आपको सेंटेंस बताने वाला हूं जिनने आप अपने डेली लाइफ में यूज कर सकते हैं तो चली शुरू करते हैं पहले सेंटेंस में लेना चाह dużo तुमने खाना खाän लिया है यूजि आप किसी से पूछ रह एं कि आपने खाना खाया के नहीं माली जी आपको कोई फ्रेंड है, वो कहीं जा रहा है और आप उसको मिस कर रहे हैं, तो आप उसे बोल सकते हैं, जल्दी आना है, यानि कम सून. मुझे कोई दिकत नहीं है, यदि आपको किसी काम से कोई प्रोलम नहीं है, तो आप अपने feeling जाहिर करिए, I don't have any problem. मुझे प्यार हो गया है, यदि आपको किसी से प्यार हो गया है, तो आपने feeling को अपने friends के सामने कैसे जाहिर करेंगे, आप बोलेंगे, I am in love. नेक्स्ट है आप पागल हो गई हो क्या अक्सर इस सेंटेंस का यूज गल्स करती है बहुत ज़्यादा बोल सकती है Are you mad? Are you crazy? ये भी सई सेंटेंस है नेक्स्ट है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की अगर आप को कोई गल्ती से टच कर ले तो आप बोल सकते हैं गुस्टे में How day you touch me? नेक्स्ट है ओए चल रहा है क्या? अक्सर फ्रेंड आपस में यूज करते हैं तो इसको बोलेंगे Hello, are you coming? नेक्स्ट है चलो चलते हैं आपको कहीं इखटे हो के कहीं पे जाना है तो आप ऐसे बोल सकते हैं Let's go नेक्स्ट है यह है उसके जैसा आसान है यदि आपने कोई काम कर लिया है वो बहुत आसान था और दूसरा काम आपको कटिन लग रहा है तो आप दूसरे को मोटिवेट कर सकते हैं आप बोल सकते हैं It's as simple as that नेक्स्ट है मैं एक आम आदमे हूँ I am a common man नेक्स्ट है मैं तेरे प्यार में पागल हूँ यदि आप किसी को यह sentence बोलना चाहते हैं तो आप अपनी feeling को इस तरीके से जाहिर कर सकते हैं I am crazy in your love नेक्स्ट है कल आएगा क्या इस टोपिक के ओपर वीडियो आपको और चाहिए या नहीं एक ऐसी लगी कमेंट करके जुरूब बताईएगा मिलता एंगली वीडियो में बाई टेक केर